अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे से हो और ऊपर वाला आपका काम ऐसे ही आगे बढ़ाए। तो आज हम आ गए हैं एक नए लर्निंग वीडियो के साथ। इसमें हम सीखेंगे नई आईसी। जैसे कि आप लोगों को पता है कि Micron ic चेक करना बहुत मुश्किल होता है, Micron ic का पता नहीं चलता और हमें याद करना पड़ता है Micron ic कि क्या है क्या नहीं है। बस हम अंदाज़ा लगाते हैं या अब तक जो हमने सीखा है, अब तक हमने सीखा है कि जे डब्ल्यू से शुरू हो तो वो छोटा जीबी का माल होता है, जैसे जे डब्ल्यू ए साठ आठ जी बी, जे डब्ल्यू बी ग्यारह आठ जी बी। और जे वाई से जो शुरू होता है वो सोलह जी बी शुरू होता है, जैसे जे वाई नौ सौ बत्तीस और आपका जे वाई नौ सौ पचास। ठीक है दोस्तों। और जे जेड का भी आता है, JZ008, वो सोलह जी बी होता है। बाकी का जैसे जे जेड जीरो तेरह बत्तीस G B, J Z zero पचास बत्तीस जी बी, जे जेड जीरो तिरासी बत्तीस जी बी, और बाकी हमारा हो गया जे जेड जीरो उनचास चौंसठ जी बी, जे जेड जीरो तिरपन चौंसठ जी बी। मतलब हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जे जेड से है तो ये बड़ा माल हो सकता है। अगर आप ऐसा अंदाज़ा लगा के ख़रीदेंगे तो आपको बहुत लॉस होगा, क्योंकि JZ099 सिर्फ आठ जी बी है। जी हाँ दोस्तों, ये एक आठ जी बी है, इसको महंगा खरीदोगे तो आप फंस सकते हो। ये वाला आईसी जो है, ये इसे हम मैं THG IC कहता हूँ। THG, इसका तीसरा अक्षर जो जी है और सातवां अक्षर भी जी होता है, सातवां अक्षर जी होता है। तो सातवां अक्षर के बाद जो नंबर होते हैं वो चेंज होते रहते हैं और उसी से हम EMMC कितनी जीबी के है वो पता करते हैं। आपको दिखाई दे रहा है जो भी आईसी में, ऊपर वाले आईसी में पहला नंबर है T H G A F four, फिर जी नाइन है। तो दोस्तों जी नाइन मतलब हो गया चौंसठ G B E M M C. ये जी सिक्स से शुरू होता है, जी सिक्स मतलब आठ जी बी। हालांकि आठ जी बी का अदर बिकता नहीं है, जी सेवन सोलह जी बी से बिकता है। जी सेवन मतलब सोलह, जी एट मतलब बत्तीस, जी नाइन मतलब चौंसठ G B E M M C. ठीक है दोस्तों। और इसको मैं कहता हूँ एच टू आई सी। ये एच टू आई सी कैसे पहचानते हैं SK HYNIX की? ये एच टू जो आई सी है इसका चार अक्षर छोड़ दो और पांचवा नंबर इसका चेंज होता रहता है। पांचवा नंबर, पांचवा नंबर अगर चार है तो आठ जी बी है, जो कि आठ G B E M M C में नहीं बिकेगी, चार जी बी में बिकेगी। मगर पाँच नंबर सोलह है, छः नंबर बत्तीस है, सात नंबर चौंसठ है और आठ नंबर एक सौ अट्ठाईस जी बी है। तो ये EMMC एक सौ अट्ठाईस जी बी है। अब ये भी एच टू आई सी है।
वैसे एच टू आई सी में हम चार अक्षर छोड़कर पांचवा अक्षर देखेंगे। पांचवा अक्षर क्या है? छः है। लेकिन आपको ये ध्यान रखना होगा, जैसे ये एच टू आई सी है, इसमें जैसे एच अट्ठाईस यू है तो यहाँ पर एच छब्बीस एम भी हो सकता है, एच सत्ताईस एस भी हो सकता है, टी भी हो सकता है। चार अक्षर नहीं देखना, पांचवा अक्षर से देखना है। एच टू आई सी के पांच अक्षर में देखना है, पांचवा अक्षर, तो आपको ई एम एम सी का पता चल जाएगा। ये जो है ये मैं अभी थोड़ी देर पहले ही बता दिया था, जे डब्ल्यू बी ग्यारह, जे डब्ल्यू बी ग्यारह मतलब आठ G B E M C P है। ये प्रॉपर आठ जी बी में बिकेगा हमारा जे डब्ल्यू बी ग्यारह और जे डब्ल्यू ए साठ। तो दो आई सी है जे डब्ल्यू वाले जो आठ जी बी में बिकता है। ठीक है दोस्तों, तो जो जो मुश्किल वाले आई सी हैं मैं उन लोगों को उन सब आई सी ओ का आज डिस्कस करूंगा और थोड़ा बहुत मार्केट का हाल बता दूंगा। मार्केट जो है डाउन चल रहा है, सबके रेट डाउन है, नए रेट आने वाले हैं, कोड के बहुत ज़्यादा डाउन है। के एम टू एल, क्योंकि हमें पता है सेक और सैमसंग आई सी के चौथे अक्षर को देखना है और के एम से शुरू है, तो एल मतलब हो गया एक सौ अट्ठाईस जी बी।
पकड़ के घर से बाहर निकाल देती हमारे
अब ये टी एच जी फिर से आ गया है। T H G I C के मैंने क्या बोला कि दूसरा जी जो है, जो है जो सातवें नंबर पे है, उस जी के सामने क्या लिखा हुआ है, उस जी के सामने लिखा हुआ है जी सिक्स। जी सिक्स मतलब होता है आठ G B E M M C. क्योंकि ये सैमसंग का नहीं है इसीलिए ये आठ G B E M M C में नहीं बिकेगा, ये चार जी बी में बिकेगा या फिर आठ जी बी अदर भी एक क्वालिटी है उसमें बिकेगा।
दादी है अगर
देखो ये भी है H two I C.
डांट दिया तो क्या हो गया?
H two I C मतलब हो गया इसका चार अक्षर छोड़ दो, एच अट्ठाईस यू, छः नंबर है, छः नंबर है तो बत्तीस G B E M M C में ये बिकेगा।
दादी है
H two eight you six ये बत्तीस G B E M M C में बिकेगा।
दिखा के थोड़ी ना डांटेंगे हम तो
ये भी एक ई एम एम सी है। ये ई एम एम सी हम ऐसे भी पहचान सकते हैं कि दो जो आई सी होती है इसकी दोनों ही कंपनी की होती है। इसमें सी पी यू देखो, C P U Qualcomm, MediaTek, Spreadtrum का नहीं होता, ये सेक का है। तो यह के एल यू डी, डी मतलब हो गया एक सौ अट्ठाईस जी बी।